Welcome back to my channel viewers. हम लोग क्लास फोर्थ की बुक पढ़ रहे थे EVS सब्जेक्ट की, CTET के एग्ज़ाम के लिए PRIMARY LEVEL का, जिसमें अभी तक 18 तक हम लोगों ने चैप्टर कर लिए हैं। इस वीडियो में हम लोग उसके आगे तीन चैप्टर करेंगे, यानी कि 19, 20 एंड 21। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी EVS के प्लेलिस्ट की। जिसने भी चैप्टर नहीं पढ़े हैं और वो पढ़ना चाहता है तो वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आराम से प्लेलिस्ट जो डली है, यानी कि लिंक जो डाला है, उस पर क्लिक करके आराम से पढ़ सकता है। बेसिकली इस चैप्टर में एक अब्दुल नाम का लड़का है जो कि अपने अब्बू के साथ बगीचे की देखभाल के लिए जाता है। तो जब वो बगीचे की देखभाल के लिए जाता है तो उसको कुछ ऐसी चीज़ें पता चलती है जिसे वो जानकर ताज्जुब में आ जाता है। जैसे कि उसे जब पता चलता है कि जो मूली होती है वो जड़ होती है, तो वो ताज्जुब में आता है कि ये मूली जड़ है। तो यही जो चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए। काफ़ी लोग इसमें गड़बड़ी करते हैं, पहचान नहीं पाते हैं कि ये जड़ है या फिर ये तना है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। CTET के एग्ज़ाम में 2019 में ही ये क्वेश्चन उठा था कि काफ़ी लोगों ने गलत भी किया था कि जड़, कई कई नाम दिए थे सब्जियों में, उसमें पहचानना था कि कौन-कौन सी जड़ें हैं। तो इसको ध्यान में रखिएगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे डायग्राम बना है, नीचे दिए गए चित्र को देखो, पता लगाओ इनमें कौन सी सब्जियां पौधे की जड़ें हैं। जैसे कि पौधे की जड़ें कौन-कौन सी होती हैं, मुख्य जो होती हैं जैसे कि मूली है, गाजर है, शलजम है, चुकंदर है, ये क्या होती हैं, जड़ें होती हैं। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, इससे क्वेश्चन आता है। लगने ऐसा लगता है बहुत ही ईजी है, इसको क्या पढ़ें, लेकिन इसी चीज़ में काफ़ी छोटी-छोटी चीज़ों में काफ़ी गलतियां लोग करते हैं, जिस वजह से मार्क्स कम हो जाते हैं। क्योंकि CTET के एग्ज़ाम में अगर आपने एक भी क्वेश्चन गलत लगा दिया तो एक नंबर पूरे जाते हैं, इसलिए इसे ध्यान से पढ़ें। मूली, शलजम, गाजर और चुकंदर ये प्रमुख हैं, मतलब जड़ें, ये सब्जियां जो जड़ें होती हैं ये इनमें सबसे आ, मतलब प्रमुख होती हैं, तो इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया है सवाल ही सवाल। इसमें बेसिकली क्या आपको पढ़ना है, जो दीवार पे यहाँ पे आपको चित्र दिख रहा है, तो कभी आप कभी आप लोगों ने देखा होगा कि अचानक कोई दीवार से पौधा निकलता है, तो यहाँ पे बस यही पढ़ना है, इस पौधे की जड़ें कहाँ तक जा रही हैं। मतलब यानी कि अब्दुल जो लड़का है वो जब देखता है कि अचानक दीवार से ये पौधा निकल रहा है, ऐसे कैसे, इसकी जड़ें कहाँ तक जा रही होंगी, इसकी जड़ों को पानी कहाँ से मिलता होगा, ये पौधा कितना बड़ा होगा, दीवार का क्या होगा। सामने के चित्र में देखे गए पौधे को पहचानें और नाम बताएं। ये कौन सा आपको लग रहा है, ये पीपल है।
उसके बाद यहाँ पे जो एक यहाँ पे जो दिया हुआ है अध्यापक के लिए, ये इम्पॉर्टेंट है। पौधे जड़ों द्वारा पानी कैसे लेते हैं? ये तो सब जानते हैं कि पौधे जड़ों द्वारा पानी लेते हैं, लेकिन कैसे लेते हैं ये क्वेश्चन उठता है। पौधे जाइलम के द्वारा पानी लेते हैं, यानी कि पौधों में एक जाइलम टिश्यू प्रेजेंट होता है, जिससे जो पौधे होते हैं वो वाटर मिनरल्स पहले रूट से स्टेम पहुंचाते हैं, फिर इस स्टेम से लीव्स तक जाते हैं। इस तरह से पूरा प्रोसेस चलता है। यहाँ पे लिखा है ये इस उम्र के बच्चों के लिए समझना कठिन है, यानी कि क्लास फोर्थ के स्टूडेंट है तो इस उम्र में थोड़ा सा ये समझना टफ होता है कि कौन कौन से टिश्यू होते हैं, कैसे टिश्यू के ज़रिए पानी ऊपर जाता है। फिर भी ये आवश्यक है कि उन्हें इस बारे में सोचने के अवसर दिए जाएं। बच्चे का चिंतन अलग-अलग स्तर का होता है, ये ज़रूरी है कि उनके विचार भी सुने। ये पेडागॉजी टर्म इंपॉर्टेंट है, यानी कि क्लास में हर तरह के स्टूडेंट मिलेंगे आपको, कोई जल्दी सीखता है तो कोई देर में सीखता है, तो कोई किसी तरह सीखता है। तो हर के विचार को सुने, उसके विचार को महत्व दें, उसको समझाएं, इस तरह से यहाँ है। उसके बाद इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ पे है, अरे जड़े ऐसी भी, यहाँ पे जो लिखा है इसका, इसमें देखिए लिखा है और सुनो एक मज़ेदार बात, बरगद के पेड़ की लटकन जिस पर अब्दुल और तुम्हारे जैसे बच्चे झूला झूलते हैं। बेसिकली इसमें आपको ये जानना है जो बरगद का पेड़ होता है उसमें आपको बाहर की तरफ लटकती हुई लटकन दिखती हैं, वो क्या होती हैं, वो जड़ें होती हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा, बरगद के पेड़ में जो लटकनें होती हैं वो क्या होती हैं, वो जड़ें होती हैं। यहाँ पे लिखा है असल में इसकी जड़ें हैं, वे टहनियों से निकलती हैं और बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। ये मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देती हैं। दूसरे पेड़ों की तरह ज़मीन के अंदर भी बरगद की जड़ें होती हैं, यानी कि ये नहीं है कि अगर बाहर से आपको लटकती दिख रही हैं ये जड़ें हैं तो अंदर जड़ें नहीं होंगी, अंदर भी जड़ें होती हैं। उसके बाद यहाँ पे एक दिया हुआ है पेड़ काटने के खिलाफ कानून है, यानी कि आप जो पेड़, हम लोग जो पेड़ काट देते थे अब बड़े आसानी से, लेकिन अब ये ऐसा कानून है जिसमें आप पेड़ नहीं काट सकते हैं, ये खिलाफ है कानून के काम। तो अगर आपको कहीं पे पेड़ काटना है तो पहले कानूनी कार्रवाई होगी, देन आप काट पाएंगे। उसी तरह यहाँ पे लिखा है क्या तुमने कभी कोई ऐसा पेड़ देखा है जिसकी जड़ें टहनियों से लटकती हों। जैसे यहाँ पे बच्चे खेलते हुए आपको एक पिक्चर दिख रही है, ये बरगद का पेड़ है। उसके बाद इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो ये पैरा बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे काफ़ी बार क्वेश्चन आ भी चुके हैं, तो इसको ध्यान से पढ़िए। क्या तुम जानते हो ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम रेगिस्तानी ओक है। इसको बड़े ध्यान से लिखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
रेगिस्तानी ओक कहाँ पाया जाता है, सबसे पहले क्वेश्चन ये उठता है, तो आप ध्यान रखिएगा रेगिस्तानी ओक जो पेड़ है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसके नाम से ही कि रेगिस्तानी ओक है तो रेगिस्तान में पाया जाता होगा, लेकिन नहीं, ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इस पेड़ के बारे में कई चीज़ें बड़ी ही मज़ेदार बताई गई हैं, उसको पढ़ते हैं। इसकी ऊंचाई तुम्हारी क्लास की दीवार के लगभग, लगभग होती है, यानी कि 10 से 12 फुट इतनी होती है और पत्तियां बहुत ही कम। अंदाज़ा लगाओ इसकी जड़ें ज़मीन में कितनी गहरी जाती होंगी। यानी कि जो ये रेगिस्तानी ओक है इसकी जो जड़ें होती हैं वो समझिए एक जितना पेड़ होता है उसकी तीस गुना ज़्यादा गहरी इसकी जड़ें होती हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है, सोचो यदि ऐस यदि ऐसे तीस पेड़ ज़मीन पर लाइन से लिटा दिए जाएं उस लंबाई तक ज़मीन में गहरी जाती हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है इस पेड़ की जड़ें जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाए, यानी कि इसकी जो जड़ें होती हैं इस रेगिस्तानी ओक पेड़ की, तो जब तक कि नीचे जाती रहती हैं, जब तक उसे ज़मीन पे पानी ना मिल जाए तब तक जब तक कि इसकी जड़ें नीचे जाती रहती हैं। तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखिएगा। इसके आप नोट्स बनाते चलें जो जो मेन मेन पॉइंट्स हैं, तो इससे आप लोगों के लिए ही इजी होगा। नहीं तो मैं एंड में पूरे जितने भी चैप्टर हैं उनको जितना भी पढ़ाया है उसमें जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं एक बार पूरा रिवाइज़ कराऊंगी, कोशिश करूंगी। ये पानी पेड़ के तने में जमा होता रहता है। इस इलाके में रहने वाले लोग ये बात जानते हैं, यानी कि जो इसके तने होती हैं, रेगिस्तानी ओक पेड़ में जो तने होती हैं उसमें पानी जमा होता रहता है और फिर जब इस इलाके में पानी की कमी पड़ती है तो वहाँ के लोग इस तने को काट कर पानी का, इस तने को काटते नहीं है, इस तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते थे। यहाँ पे इसके बारे में ध्यान है, तो इस पेड़ के बारे में ध्यान रखिएगा। जो रेगिस्तानी ओक पेड़ है वो ऑस्ट्रेलिया में है। इस पेड़ के बारे में दो चार पॉइंट खास हैं, वो जैसे कि इस पेड़ की जो जितना बड़ा पेड़ होता है उसके तीस गुना लंबा गहराई तक, तीस गुना गहराई तक उसकी जड़ें होती हैं। जड़ें जब तक कि नीचे जाती रहती हैं जब तक उसे पानी नहीं मिल जाता है। इस पेड़ के जो तने में पानी स्टोर होता रहता है और इस इलाके के लोग इस तने को जब पानी की कमी होती है तो इस तने में पाइप डाल के पानी निकाल लेते थे। इस तरह से ये पेड़ के बारे में दिया है जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। 2019 में भी इससे क्वेश्चन आया है और काफ़ी दफ़ा इस रेगिस्तानी ओक से कहीं ना कहीं से पॉइंट बना के क्वेश्चन उठे हैं, तो आप इसे ध्यान से पढ़िए। उसके बाद इस चैप्टर में इतना ही इम्पॉर्टेंट है। हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को देखते हैं, चैप्टर ट्वेंटी।
मिलकर खाएं। बेसिकली इसमें ये है कि जब स्टूडेंट स्कूल की छुट्टियां जो हो जाती हैं उसके बाद जब आते हैं तो सब लोग अपने अपने बताते हैं कि उन्होंने छुट्टियों में क्या करा, कैसे कैसे बीती उनकी छुट्टियां। उसके बाद सभी स्टूडेंट डिसाइड करते हैं क्यों ना हम लोग स्कूल में पार्टी करें। जब हाफ डे होता है यानी कि शनिवार को उनके यहाँ हाफ डे होता है तो उन लोगों ने डिसाइड किया कि शनिवार को हम लोग पार्टी करते हैं। उसमें उन लोगों ने कुछ प्रोग्राम भी रखे जैसे कि नाच गाना, इस तरह से उन लोग को बड़ा मज़ा आया। उसके बाद उन लोगों ने डिसाइड किया कि इस तरह से प्रोग्राम हम लोग कई बार करेंगे। इसमें जो आपको याद रखना है यानी कि जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है वो यहाँ पे पेडागॉजी टर्म है। जैसे यहाँ लिखा अध्यापक के लिए यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है पेडागॉजी टर्म। अध्यापक के लिए कक्षा में पार्टी करवाने का एक कारण बच्चों को मिलजुल कर एक साथ बैठकर खाने के अवसर देना है। इसके लिए बच्चों को नाच गाना, नाटक जैसे कार्यक्रम तैयार करने के लिए भी प्रेरित किया जा सकता है। बेसिकली जब आप इस सभी स्टूडेंट को एक साथ कुछ काम करने के लिए कहते हैं तो उन लोगों को समूह में काम करने की आदत पड़ती है, जानते हैं कि किस तरह से वर्क किया जाता है एक साथ मिलके। इसके लिए बच्चों को नाच गाना, नाटक जैसे कार्यक्रम तैयार करने के लिए भी प्रेरित किया जा सकता है। इस तरह से यहाँ पे पेडागॉजी टर्म दिया है। उसके बाद जो इस चैप्टर में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो यहाँ से उठता है सवाल, बिहू का त्यौहार। बिहू का त्यौहार जो है वो कहाँ मनाया जाता है, ये क्वेश्चन उठेगा। वो आसाम में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, वजह क्या होती है? आसाम में जब चावल की नई फसल कटती है तब ये त्यौहार मनाया जाता है। तो आप ये दो चीज़ों को ज़रूर में ध्यान रखें, ज़रूर ध्यान रखें। उसके बाद इस त्यौहार में भेला घर बन बनाया जाता है। जो भेला घर होता है वो घास और बांस से बनाया जाता है। इसमें जो यहाँ पे मेन पॉइंट है, यहाँ देखिए लिखा है अध्यापक के लिए उरुका बिहू से पहले दिन की शाम को कहते हैं। तो याद रखिएगा उरुका किसे कहते हैं, जो बिहू त्यौहार होता है उससे एक दिन पहले जो शाम होती है उसको कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे पकवान के बारे में जैसे यहाँ पे दिया है बोरा और चेवा, ये क्या है, बोरा और चेवा चावलों के प्रकार हैं, तो इसको ध्यान में रखिएगा। जो पकाने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं, इसे आसाम में खाया जाता है, यानी कि जो त्यौहार है वो आसाम में ही मनाया जाता है। उसी त्यौहार उस त्यौहार में ही ये पकता है बोरा और चेवा चावल। बच्चों को नक्शे में आसाम ढूंढने के लिए प्रेरित करें, यानी कि मैप पे दिखाएं कि आसाम कहाँ पड़ता है। मैं एक मैप पे वीडियो बनाऊंगी। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट है इस चैप्टर में वो है मिड डे मील। यहाँ पे दिया हुआ है मिड डे मील के बारे में। बच्चों का हक मिड डे मील, ये जो योजना थी मिड, आप सभी ने बीएड या बीटीसी या फिर आप जो भी कर रहे हैं तो आप जानते होंगे कि प्राइमरी स्कूल में मिड डे मील योजना चल रही है जिसमें बच्चों को भोजन दिया जाता है, यानी कि दोपहर का खाना दिया जाता है। तो मिड डे मील जो योजना थी वो भारतवर्ष में 15 अगस्त 1995, 15 अगस्त 1995 को ये स्कीम भारतवर्ष में शुरू हुई थी। तो ध्यान रखिएगा, मिड डे मील क्या है? मिड डे मील एक योजना है। यहाँ पे लिखा है, हमारे देश के बहुत से बच्चों को भरपेट खाना नहीं मिलता। इसमें से इसमें से कई बच्चे तो स्कूल भी नहीं जाते हैं। तो जो स्कूल जाते हैं वे खाली पेट होने के कारण पढ़ाई में ठीक से ध्यान नहीं लगा पाते। यानी कि काफ़ी बच्चे बहुत ही गरीब होते हैं जो कि जिनको खाना भी नहीं मिलता है दो टाइम का। तो वो जब स्कूल आते हैं, आधे तो आते ही नहीं हैं, लेकिन जो कोई भी आते हैं तो वो पेट खाली होने की वजह से उनके पढ़ाई में मन भी नहीं लगता है। तो इस ये योज, ये जो योजना थी उसका मेन मकसद यही था कि ताकि बच्चे पढ़ने आएँ और उनको खाना भी इस स्कूल में दिया जाए ताकि वो पढ़ लिख कर कुछ अच्छे बन पाएँ। गरीबी के कारण ऐसा ना हो कि वो पढ़ा, पढ़े ही ना, उनके पेरेंट्स उन्हें भेजें ही ना, पढ़ने के बजाय वो काम पे लगा दें, ऐसा नहीं हो। इसलिए वो जो उनके पेरेंट्स होते हैं वो भी यही सोचते हैं कि मेरे बच्चे कम से कम स्कूल जाके दो टाइम, एक टाइम का खाना तो खाएगा। इस वजह से पेरेंट्स भी भेज देते हैं और बच्चा भी आ जाता है। इस तरह से उस बच्चे की पढ़ाई भी होती है और उसे भोजन भी मिलता है। मेन ये जो मिड डे मील की जो योजना है उसका यही मकसद था कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल आएँ। उसके बाद यहाँ पे लिखा है, कुछ साल पहले हमारे देश का सबसे बड़ी अदालत यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया। प्राइमरी स्कूल के सभी बच्चों को पका हुआ गर्मा गर्म खाना मिलने की, मिलना ही चाहिए। ये सब, ये सभी बच्चों का अधिकार है, यानी कि ये बच्चों का अधिकार है कि उन्हें खाना दिया जाए और वो भी पौष्टिक आहार के साथ दिया जाए। इस तरह से इस चैप्टर में कुछ चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में चलते हैं। चैप्टर जो 21 है वो है खाना खिलाना। बेसिकली ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम लोग इस चैप्टर को स्किप करते हैं। इसके आगे जो 22, 23 एंड 24 है वो अगले वीडियो में लाएंगे। अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छी, आपको अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।